हाय गाइस, मैं चांदनी, मेरे किचन में आपका स्वागत है। गैस ऑन करके हमने कुकर चढ़ा लिए, कुकर गर्म हो गया है। तीन टेबल स्पून हमने रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पर लेंगे इलायची, तेज़पत्ता, लौंग इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, जीरा। सारी चीज़ों को तेल गर्म हो गया है तो डाल लेंगे चटकने के लिए। यहीं पर थोड़ा सा हींग डालेंगे। मसाले सारे चटक गए हैं तो तीन चार हमने सूखा हुआ लाल मिर्च ऐड किए हैं, इससे अच्छी फ्लेवर आती है और कलर भी। एक गांठ लहसुन और एक प्याज चॉप किया हुआ डाल लिए हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहीं पर एक चम्मच हमने रेगुलर चालू वाली नमक डाले हैं, सफ़ेद नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, थोड़ी सी कवर करके एक मिनट के लिए कुक होने देंगे। वापस से खोलकर इसे फिर से इस तरह से मिक्स करेंगे। प्याज हमारी थोड़ी सी ब्राउन हो गई है। ऐड करेंगे यहीं पे हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर। यहीं पर वन टेबल स्पून थोड़ा सा कम है काला नमक। थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे दो मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि अच्छे से मसाले पक पाए। वाह, देखिए कितनी अच्छी कलर आ गई है दो मिनट में ही। इसे हम अच्छी कलर आने तक और अच्छी खुशबू आने तक भून लेंगे मसाले को। इस तरह से कवर करते हुए, खोलते हुए भूनेंगे लगभग दस मिनट तक मसाले को हाई टू मीडियम फ्लेम पे। इस तरह से हम मसाले को थोड़ी थोड़ी देर में भूनते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। बीच बीच में हल्का हल्का पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। इस तरह से हम मिक्स करते हुए भून लेंगे। हमने ढाई सौ ग्राम काबुली चना को भिगो कर रख दिए थे ओवरनाइट। इसे हम ऐड कर लेंगे। पूरा रात भीगने के बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, हाथों से तोड़ने से टूटता है, इतनी फूल गई है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों में। मसाले हमने ज़्यादा कुछ नहीं ऐड किया है, जो रेगुलर मसाले होती है बस वही डाले हैं, कोई इसमें स्पेशल मसाला नहीं है। इसे हम ओनली एक मिनट के लिए भुने हैं कवर करके। उसके बाद फिर से हम इसे चलाएंगे।
इस तरह से मिक्स करते हुए हमने थोड़ी देर के लिए भून लिए हैं तो हम यहीं पर पानी ऐड कर देंगे। ज़रूरत के हिसाब से एक गिलास हमने पानी डाला है, क्योंकि चना हमारा ऑलरेडी फूला हुआ है, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। ये मसाला गया हमारा chhola mashala. Chhola mashala डालकर हमें इसे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कवर करके हम इसे आठ से दस सीटी लगा लेंगे। अलग से अगर बॉयल करते तो तीन सीटी में काम हो जाता, लेकिन हम एक बार में ही इसे कुक कर रहे हैं तो आठ से दस सीटी लगाएँगे ताकि अच्छी सॉफ्ट हो जाए। बिल्कुल कलरफुल और सुपर टेस्टी हमारी छोला बनकर रेडी होगा बिना चाय के और बिना सोडा के। इस तरह से हमारा आठ से दस सीटी लग गए हैं तो हम पाँच मिनट इसे लो फ्लेम पे पका लिए हैं। गैस ऑफ़ करके इसका सीटी प्रेशर निकलने दिए हैं अपने आप। खोल कर देखिए, बिल्कुल अच्छी कुक हो चुकी है। अगर आप चाहें तो इसे सुखाने के लिए दो मिनट खुले में पका सकते हैं, नहीं तो ये बिल्कुल अच्छा है। इसे हम प्लेटिंग करेंगे। हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इस तरह से हम प्लेटिंग कर लेंगे। आप रोटी के साथ, चावल के साथ, चपाती के साथ या फिर भटूरे के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। पूरी भटूरे रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो एक शेयर, एक कमेंट प्यारा सा ज़रूर कर दीजिएगा। आप कहाँ से है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अपनी अनुभव ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, bye, take care, फिर मिलूँगी।